ज्योतिष की दुनिया में आपका स्वागत है। यदि आप ज्योतिष सीखना चाहते हैं तो मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और यदि आप चाहते हैं कि वीडियो अपलोड होते ही आपको सूचना मिल जाए तो अलार्म बटन को ऑन करें और यदि आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर करना न भूलें।
नमस्कार, मैं Alok Tiwari आपका अपने इस चैनल पर स्वागत करता हूं और आशा करता हूं कि आप लोग मेरे चैनल के माध्यम से ज्योतिष सीख भी रहे होंगे। ज्योतिष सीखने की इस श्रृंखला को आगे बढ़ाते हुए आज हम पुनः आपके सामने एक नया वीडियो लेकर के प्रस्तुत हुए हैं। तो आइए सबसे पहले हम यह जानते हैं कि आज के वीडियो में चर्चा का विषय क्या है, आज हम किस विषय पर बात करने वाले हैं। प्रस्तुत है आज के वीडियो में चर्चा का विषय चंद्र द्वारा बनने वाला सुनफा योग। जी हाँ, चंद्रमा के द्वारा बनने वाला एक विशिष्ट योग जिसका नाम है सुनफा योग। आज की इस वीडियो में हम यही जानकारी प्राप्त करेंगे कि चंद्र की किस स्थिति से सुनफा योग बनता है और जब कुंडली में सुनफा योग बन जाता है तो इसका क्या-क्या लाभ जीवन पर दिखाई देता है। लेकिन इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपको एक सूचना देना चाहते हैं कि हमारा एक चैनल और भी है जिसका नाम है हिंदू तीर्थ स्थल। उस चैनल पर हिंदू, जैन, बौद्ध एवं सिख समुदाय के संपूर्ण तीर्थ स्थलों की जानकारी प्रस्तुत की जा रही है। यदि आप उन तीर्थ स्थलों की जानकारी निरंतर प्राप्त करना चाहते हैं तो उस चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। उस चैनल का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर उपलब्ध है। आइए इस वीडियो को अब प्रारंभ करते हैं। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार चंद्र से पंचतारा ग्रहों, पंचतारा ग्रह आपको मालूम होगा, मंगल, बुध, बृहस्पति, शुक्र एवं शनि, ये पंचतारा ग्रह कहलाते हैं। तो ज्योतिष शास्त्र के अनुसार चंद्र से पंचतारा ग्रहों अर्थात इनमें से कोई भी की अलग-अलग उपस्थिति के अनुसार तीन तरह की योग बनते हैं, anpha yog, सुनफा योग और durdhara yog. आइए विस्तृत अध्ययन करते हैं। सुनफा योग, चंद्र द्वारा बनने वाले तीन योगों में से anpha yog की जानकारी पिछले वीडियो में बताई जा चुकी है। आज के इस वीडियो में हम सुनफा योग के बारे में संपूर्ण जानकारी प्राप्त करेंगे। जब चंद्र के एक भाव आगे अर्थात चंद्र से द्वितीय भाव में पंचतारा ग्रहों, पंचतारा ग्रहों अर्थात मंगल, बुध, बृहस्पति, शुक्र एवं शनि में से कोई एक या एक से अधिक ग्रह स्थित हों तो सुनफा योग निर्मित होता है। सबसे पहले यह देखना है कि चंद्रमा कहाँ बैठे हैं। तो चंद्रमा से एक भाव आगे अर्थात चंद्रमा से द्वितीय भाव में पंचतारा ग्रहों में से कोई भी एक बैठे हों, मंगल, बुध, बृहस्पति, शुक्र एवं शनि में से कोई भी एक बैठे हों, एक से अधिक भी बैठे हो सकते हैं, तो यह स्थिति सुनफा योग कहलाती है, अर्थात यही स्थिति सुनफा योग निर्मित करती है। इस बात को समझने के लिए हम एक लग्न कुंडली ले लेते हैं। इस लग्न कुंडली में हम समझ सकते हैं कि सुनफा योग कैसे बनता है। हम मान लेते हैं कि यहां पर चंद्रदेव बैठे हुए हैं। अब क्या कह रहे हैं, चंद्र से एक भाव आगे। हम मान लेते हैं कि चंद्र यहां पर बैठे हैं तो चंद्र से एक भाव आगे यह हुआ। फिर दूसरी बात क्या कही जा रही है, चंद्र से द्वितीय भाव। यदि हम चंद्र यहां पर मान लेते हैं तो चंद्र का पहला भाव हुआ और यह दूसरा भाव हुआ, तो चंद्र से एक भाव आगे कहें अथवा चंद्र से द्वितीय भाव कहें। तो यदि चंद्रमा यहां पर बैठे हैं और पंच तारा ग्रहों में से कोई भी एक यहां पर बैठा हो अथवा दो बैठे हों अथवा तीन बैठे हों, ऐसी स्थिति में सुनफा योग निर्मित होता है। कुछ महत्वपूर्ण नियम, यदि आप कुंडली का विश्लेषण कर रहे हैं और किसी विशेष योग अथवा दोष के बारे में जानकारी प्राप्त करना चाह रहे हैं, उसका अध्ययन करना चाह रहे हैं, तो उससे संबंधित कुछ विशिष्ट नियमों को भी ध्यान में रखना होता है। इस योग में सिर्फ पंचतारा ग्रहों, पंचतारा ग्रहों अर्थात मंगल, बुध, बृहस्पति, शुक्र एवं शनि की ही गणना की जाती है। यह बात आपको विशेष रूप से ध्यान रखना होगा कि जब भी आप सुनफा योग का अध्ययन कर रहे हैं तो सुनफा योग चंद्र की प्रधानता में तो बनता है, लेकिन चंद्र के अलावा इन्हीं पंचतारा ग्रहों का अध्ययन किया जाता है। सूर्य एवं छाया ग्रह राहु केतु की गणना नहीं की जाती है। इस बात को आप विशेष रूप से ध्यान रखिएगा कि जब भी आप सुनफा योग देखिए तो सबसे पहले देखिए कि चंद्रमा कहां पर बैठे हैं और चंद्रमा से एक भाव आगे इनमें से कोई भी बैठे हैं या नहीं। यदि सूर्य राहु केतु बैठे हैं तो भी कोई फर्क नहीं पड़ना है, क्योंकि सूर्य एवं राहु केतु की गणना सुनफा योग में नहीं की जाती है। सुनफा योग से लाभ, जिस जातक की कुंडली में सुनफा योग होता है वह जातक अपनी शैक्षिक योग्यताओं के लिए प्रसिद्ध होता है। देखिए, सुनफा योग चंद्रमा के माध्यम से बन रहा है। चंद्रमा मन के कारक हैं। शैक्षणिक योग्यता मन से जुड़ा हुआ चीज है। यदि मन स्थिर है, मानसिक स्थिति अच्छी है, तो शैक्षणिक योग्यता प्रबल होगी, शैक्षिक योग्यताओं में आप सफलता प्राप्त करते जाएंगे। यह योग जातक को धन संपत्ति, प्रसिद्धि तथा जीवन की समस्त सुख सुविधाएं प्रदान करता है। जिस भी जातक की कुंडली में सुनफा योग बन जाता है वह जातक धन संपत्ति से परिपूर्ण होता है, प्रसिद्धि प्राप्त करता है। यदि धन संपत्ति है तो उसके साथ अनेक लोग जुड़ना चाहेंगे। जब अनेक लोग जुड़ना चाहेंगे तो प्रसिद्धि बढ़ेगी। जब धन संपत्ति है तो जीवन की समस्त सुख सुविधाएं स्वतः ही प्राप्त होने लगती हैं।
विभिन्न ग्रहों की स्थिति के अनुसार अध्ययन। चंद्र से एक भाव आगे पंचतारा ग्रहों के बैठने से सुनफा योग तो बनता है। अभी दो बिंदु पर आधारित सुनफा योग का जो लाभ आप देखें वह एक सामान्य लाभ है। जिस भी जातक की कुंडली में सुनफा योग बन जाता है उसे वह लाभ प्राप्त होता ही होता है, लेकिन अलग-अलग ग्रहों की उपस्थिति के अनुसार पर लाभ भी बदलता जाता है। तो किस ग्रह की उपस्थिति से क्या लाभ प्राप्त होता है, आइए देखते हैं। मंगल, चंद्र से एक भाव आगे मंगल हो तो जातक पराक्रमी, धनवान, कड़क मिजाज, निष्ठुर वचन बोलने वाला, हिंसक, बहुत से लोगों का विरोधी, भूमि स्वामी, राजा अथवा प्रतापी पुरुष होता है। आप साधारण सी बात समझ लीजिए कि मंगल सेनापति हैं और जब चंद्रमा से एक भाव आगे मंगल अर्थात सेनापति बैठे हों तो जातक में अपने जैसा गुण उत्पन्न करने लगते हैं। जातक सेनापति है तो पराक्रमी भी होंगे, पराक्रमी हैं तो धनवान हैं, कड़क मिजाज, भाई सेनापति हैं, नरम स्वभाव के हो जाएंगे तो जंग नहीं जीत पाएंगे। निष्ठुर वचन बोलने वाला, निष्ठुर वचन बोलने वाला उसे कहा जाता है जो न्याय प्रिय भाषा बोलता है। जो नरम भाषा बोलता है वह न्यायप्रिय नहीं होता है और सेनापति सदैव न्यायप्रिय होते हैं। हिंसक, सेनापति हिंसा करने में कभी पीछे नहीं हटते हैं। यदि सामने दुश्मन है तो उसकी हिंसा अवश्य करेंगे। बहुत से लोगों का विरोधी होगा। जिस भी जातक की कुंडली में सुनफा योग बन रहा है मंगल के माध्यम से, वह जातक बहुत से लोगों का विरोधी होगा। भूमि स्वामी होगा, सेनापति है, जंग जीत सकता है तो भूमि स्वामी भी बन सकता है। राजा अथवा प्रतापी पुरुष होता है। जब पराक्रम है तो राजा बन सकता है, किसी अच्छे पद पर बैठ सकता है। वर्तमान में राजा शब्द हट गया है, लेकिन एक ऐसे पद पर बैठ सकता है जहां से वह राज कर सकता है, अपनी सत्ता का प्रभुता बना सकता है। प्रतापी पुरुष होगा। पुरुष लिखा हुआ है तो यह मत समझिएगा कि महिलाओं में बना है तो वह नहीं होगा। यदि किसी महिला की कुंडली में भी यह स्थिति बन रही है तो वह महिला परम प्रतापी होगी, रानी लक्ष्मीबाई के जैसी होगी। बुध, चंद्र से एक भाव आगे बुध हों तो जातक धर्मात्मा, कवि, संगीतज्ञ, शास्त्रज्ञ, सबका हित चाहने वाला तथा सुंदर शरीर वाला होता है। जिस भी जातक की कुंडली में सुनफा योग बुध के माध्यम से बन रहा हो वह जातक धर्मात्मा होगा, कवि होगा, संगीतज्ञ होगा, शास्त्रज्ञ होगा। क्यों? क्योंकि बुध वाणी के भी कारक ग्रह हैं। सबका हित चाहने वाला तथा सुंदर शरीर वाला होगा, क्योंकि राजकुमार की उपाधि प्राप्त है, राजकुमार सुंदर होते हैं। बृहस्पति, चंद्र से एक भाव आगे बृहस्पति हों तो जातक अनेक प्रकार की विद्याओं का आचार्य, धर्म का पालन करने वाला, राजा अथवा राजा का प्रिय एवं धन जन संपन्न होता है। अपनी योग्यता के कारण वह हर ओर विख्यात होता है। जिस भी जातक की कुंडली में बृहस्पति के माध्यम से सुनफा योग बन रहा है, वह जातक अनेक प्रकार की विद्याओं का आचार्य होता है। क्यों? क्योंकि बृहस्पति देवताओं के गुरु हैं, गुरु हैं तो अनेक प्रकार की विद्याओं के आचार्य होंगे। कई प्रकार की विद्याएं इनको आती होंगी और विद्याओं को सिखाते भी होंगे। धर्म का पालन करने वाला होगा, क्योंकि गुरु सदैव धर्म का पालन करने वाला होता है। जब बुद्धि विवेक होगा तो राजा भी हो सकता है अथवा राजा का प्रिय भी हो सकता है। यदि राजा नहीं हुआ तो राजा का प्रिय भी हो सकता है। एवं धन जन संपन्न होता है। अपनी योग्यता के कारण वह हर ओर विख्यात होता है। गुरु के पास योग्यता की कमी नहीं होती है। और जब योग्यता है आपके अंदर तो आप चहुं ओर अपना वर्चस्व फैला सकते हैं, अपनी ख्याति का परचम लहरा सकते हैं। शुक्र, चंद्र से एक भाव आगे शुक्र हो तो जातक स्त्री, खेत, भवन एवं भूमि का स्वामी, पशुओं से धनी, पराक्रमी, तेजस्वी, सब कार्यों में समर्थ तथा राजा द्वारा सम्मानित होता है। इसके अतिरिक्त उसमें चतुरता का गुण भी पाया जाता है। जब शुक्र के माध्यम से सुनफा योग बनता है तब जातक स्त्री, खेत, भवन एवं भूमि का स्वामी होता है। शुक्र स्त्री कारक ग्रह हैं, खेत भूमि के कारक हैं, भवन एवं भूमि का स्वामी होगा, खेत का स्वामी होगा, पशुओं से धनी होगा, उसके पास खूब सारे पशु होंगे, पराक्रमी होगा, तेजस्वी होगा, सब कार्यों में समर्थ होगा तथा राजा द्वारा सम्मानित भी होगा। इसके अतिरिक्त उसमें चतुरता का गुण भी पाया जाता है। शनि, यदि शनि के माध्यम से सुनफा योग बन रहा है, अर्थात चंद्र से एक भाव आगे शनि हो तो जातक विवेकी होगा। क्यों? क्योंकि शनि न्याय के देवता हैं। जब न्याय के देवता हैं तो विवेकी होंगे ही, क्योंकि बुद्धि विवेक होगा तभी न्याय कर पाएंगे। अत्यंत धनी, यशस्वी, कार्य को गुप्त रखने वाला जो न्यायाधीश होता है, किसी के फैसले को किसी और के सामने उजागर नहीं करता है। यही कारण है कि कार्य को गुप्त रखने वाला, नगर एवं ग्रामवासियों से पूजित, नगर ग्रामवासियों के लिए न्याय का कार्य करेगा, इसलिए नगर एवं ग्रामवासियों से पूजित होगा, परंतु मलिन हृदय वाला होगा, हो सकता है घुसखोर भी हो जाए। सुनफा योग का लाभ कब और किन परिस्थितियों में अधिक प्राप्त होता है? जिस भी जातक की कुंडली में सुनफा योग बनता है, सुनफा योग का लाभ तो मिलता है, लेकिन कभी-कभी इसके लाभ में बढ़ोतरी होने लगती है। तो सुनफा योग का लाभ कब और किन परिस्थितियों में अधिक प्राप्त होता है? चंद्र एवं जिस पंचतारा ग्रह के संयोग से यह योग बन रहा है, उनकी दशा अंतर्दशा में सुनफा योग का लाभ अधिकता से प्राप्त होता है। सुनफा योग बन रहा है, चंद्र की प्रधानता में बनता है, चंद्र के साथ अर्थात चंद्र से एक भाव आगे जो पंचतारा ग्रह बैठे होते हैं उसे देख लीजिए। फिर यह देखिए कि चंद्रमा और जो पंचतारा ग्रह चंद्रमा से एक भाव आगे बैठे हैं, उस ग्रह की दशा अंतर्दशा कब आ रही है। जिस समय चंद्रमा अथवा संबंधित पंचतारा ग्रह की दशा अर्थात महादशा, अंतर्दशा, सूक्ष्म दशा, प्राण दशा, प्रत्यंतर दशा, जो भी पांच में से जो भी दशाएं चल रही हों, उस कालखंड में सुनफा योग का लाभ अधिकता से प्राप्त होता है। चंद्र शुभ भावस्थ एवं अंशात्मक रूप से प्रबल हों। चंद्रमा को देखिए शुभ भाव में बैठे हों, साथ ही साथ अंशात्मक रूप से प्रबल हों, तभी सुनफा योग का समुचित लाभ प्राप्त हो पाएगा। संबंधित पंचतारा ग्रह अंशात्मक रूप से प्रबल हों, चंद्रमा से एक भाव आगे जो भी पंचतारा ग्रह बैठे हों उन्हें देखिए, अंशात्मक रूप से जब वे प्रबल होंगे तभी सुनफा योग का समुचित लाभ प्राप्त होगा, क्योंकि चंद्रमा और संबंधित पंचतारा ग्रह के संयोग से ही तो सुनफा योग का लाभ प्राप्त होगा। यदि पंचतारा ग्रह अंशात्मक रूप से प्रबल हों, चंद्रमा भी अंशात्मक रूप से प्रबल हों, दोनों में प्रबलता होगी, तब सुनफा योग का लाभ पूर्ण रूप से और अधिकता से प्राप्त होगा। सुनफा योग किन परिस्थितियों में भंग होता है? कई बार आप देखेंगे कि जहां पर चंद्रमा बैठे हैं, चंद्रमा से एक भाव आगे पंचतारा ग्रहों में से कोई भी ग्रह बैठा हुआ है, आपको लग रहा है कि सुनफा योग बना हुआ है, सुनफा योग का लाभ मिलने वाला है, सुनफा योग के लाभ के इंतजार में बैठे हैं, लेकिन इसका कोई भी लाभ आपके जीवन पर दिखाई नहीं देता है। क्यों? क्योंकि कई बार ऐसी परिस्थितियां बनती हैं कि सुनफा योग भंग हो जाता है। चंद्र अंशात्मक रूप से निर्बल हों, यदि चंद्रदेव अंशात्मक रूप से निर्बल होंगे, तो सुनफा योग भंग हो जाएगा, क्योंकि चंद्र की प्रधानता में ही सुनफा योग निर्मित होता है। चंद्र नीच राशिस्थ अथवा त्रिकभावस्थ हों, चंद्रमा को देखिए, यदि वे अपनी नीच राशि में बैठे हों अथवा त्रिकभावस्थ हों तब वे कमजोर हो जाएंगे। ऐसी स्थिति में सुनफा योग का लाभ प्राप्त नहीं हो पाएगा। चंद्र सूर्य से अस्त हों, चंद्रमा और सूर्य की दूरी देखिए, अंशात्मक रूप से गणना कीजिए। यदि चंद्रदेव सूर्य से अस्त हो जाएंगे तो अस्तित्वहीन हो जाएंगे, और जब चंद्र ही अस्तित्वहीन हो गए तो सुनफा योग बनेगा ही नहीं, सुनफा योग भंग हो जाएगा। चंद्र के साथ सूर्य, राहु या केतु बैठे हों, ऐसी स्थिति में अमावस्या या चंद्र ग्रहण दोष बन जाता है। चंद्रमा के साथ यदि सूर्य बैठ जाते हैं तो अमावस्या दोष बन जाएगा। चंद्रमा के साथ राहु या केतु बैठ जाते हैं तो चंद्र ग्रहण दोष बन जाएगा। ऐसी स्थिति में चंद्रदेव पीड़ित हो गए। जब चंद्रदेव ही पीड़ित हो गए तो सुनफा योग का लाभ कहां से मिलेगा? जिस पंचतारा ग्रह के संयोग से यह योग बन रहा है, अर्थात सुनफा योग बन रहा है, वह ग्रह सूर्य से अस्त, अंशात्मक रूप से निर्बल एवं नीच राशिस्थ हों। यहां पर बहुत अच्छे से समझिएगा कि जिस पंचतारा ग्रह के संयोग से यह योग बन रहा है, अर्थात चंद्रमा से एक भाव आगे जो भी पंचतारा ग्रह बैठे हैं, यदि वे सूर्य से अस्त हो जाएं तो अस्तित्वहीन हो गए। ऐसी स्थिति में सुनफा योग का लाभ नहीं मिलेगा। अंशात्मक रूप से निर्बल हो जाएं तो भी कमजोर हो गए, ऐसी स्थिति में सुनफा योग का लाभ नहीं मिलेगा। नीच राशिस्थ हो जाएं, ऐसी स्थिति में भी सुनफा योग का लाभ नहीं मिलेगा। ऐसी स्थिति में सुनफा योग भंग हो जाएगा। यहां पर हमने त्रिक भाव नहीं लिखा है। चंद्रमा नीच राशिस्थ अथवा त्रिक भाव हो तो भी सुनफा योग भंग हो जाएगा, लेकिन पंचतारा ग्रह के साथ त्रिक भाव नहीं लिखा हुआ है, अर्थात पंचतारा ग्रह यदि त्रिक भाव में भी बैठे हैं लेकिन वे अस्त नहीं हैं, अंशात्मक रूप से प्रबल हैं या नीच राशिस्थ नहीं हैं, तो सुनफा योग का लाभ प्राप्त होगा। सुनफा योग भंग होने के लिए पंचतारा ग्रहों के लिए एक, दो और तीन ही परिस्थितियां लागू होती हैं। उपचार। कभी-कभी यह स्थिति होती है कि कुंडली में सुनफा योग बनता हुआ दिखाई दे रहा है लेकिन वह भंग हो चुका है, ऐसी स्थिति में सुनफा योग का लाभ प्राप्त नहीं हो पा रहा है। जब सुनफा योग बन रहा है, उसका लाभ नहीं मिल पा रहा है, ऐसी स्थिति में कुछ उपचार करके उसका लाभ लिया जा सकता है। तो सुनफा योग का लाभ प्राप्त करने हेतु क्या-क्या उपचार हो सकता है, आइए समझते हैं। यदि चंद्र अंशात्मक रूप से निर्बल या सूर्य से अस्त हों लेकिन योग कारक हों तो चंद्र का रत्न मोती धारण करें। आप देखिए कि चंद्र अंशात्मक रूप से कमजोर तो नहीं है। यदि अंशात्मक रूप से कमजोर नहीं है तो सूर्य से अस्त तो नहीं है। इन दोनों स्थितियों में यदि वे योग कारक होकर के बैठे हुए हैं तो यह स्थिति ऐसी बनती है कि आप चंद्र का रत्न मोती धारण कर सकते हैं, चंद्र को प्रबलता दे सकते हैं और सुनफा योग का लाभ प्राप्त कर सकते हैं। चंद्रदेव का बीज मंत्र प्रतिदिन प्रातः जाप करें। यदि चंद्रदेव किसी भी प्रकार से पीड़ित हैं तो आप चंद्रदेव के बीज मंत्र का प्रतिदिन जाप कीजिए। चंद्रदेव का बीज मंत्र संस्कारित किए हुए रुद्राक्ष अथवा मोती की माला से ही जाप करें। यदि आप संस्कारित माला प्राप्त करना चाहते हैं तो हमसे संपर्क कर सकते हैं। शिव जी की पूजा आराधना करें, अधिक से अधिक शिव जी की पूजा करें, उनकी आराधना करें। साल में एक बार रुद्राभिषेक करा लें। घर में नर्मदेश्वर अथवा पारद शिवलिंग की स्थापना करें, उनकी पूजा करें, आराधना करें, क्योंकि शिव और चंद्र एक दूसरे के अनुपूरक हैं। घर के पूजन स्थल पर पारद अथवा नर्मदेश्वर शिवलिंग की स्थापना करें और नित्य उनकी पूजा करें। श्वेत रंग के वस्त्रों को प्रधानता दें अथवा अपने पास सदैव श्वेत रंग का रुमाल रखें। आप अपने पहनने के कपड़ों में श्वेत रंग को प्रधानता दें। श्वेत रंग का वस्त्र अधिक से अधिक धारण करें अथवा आप अपने पास सदैव श्वेत रंग का रुमाल रखें। यदि आप कोई और रंग का वस्त्र धारण कर रहे हैं उस स्थिति में अपने साथ श्वेत रंग का रुमाल अवश्य रखें। कुल मिलाकर के आपके साथ श्वेत रंग के वस्त्रों की प्रधानता होनी चाहिए। आप बनियान ही पहने, श्वेत रंग का बनियान हमेशा पहने, वह भी आपके श्वेत रंग की प्रधानता को मेंटेन करके रखेगा। यदि अमावस्या दोष या चंद्र ग्रहण दोष बन रहा हो तो उसका उपचार करें। अमावस्या दोष, चंद्र ग्रहण दोष, इन दोनों की समुचित जानकारी हमारे चैनल पर पहले से उपलब्ध है। उसे देख करके आप अमावस्या दोष, चंद्र ग्रहण दोष के लाभ, हानि एवं उपचार के बारे में समुचित जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। जिस पंचतारा ग्रह के संयोग से यह योग बन रहा है वह ग्रह सूर्य से अस्त अंशात्मक रूप से निर्बल हो लेकिन योग कारक की स्थिति में हो तो संबंधित ग्रह का रत्न धारण करें। आप देख लीजिए कि किस पंचतारा ग्रह के संयोग से सुनफा योग बन रहा है। वह ग्रह कहीं सूर्य से अस्त न हो गया हो, अंशात्मक रूप से निर्बल न हो। यदि वह अस्त है और अंशात्मक रूप से निर्बल है लेकिन योग कारक की स्थिति में है तो उस संबंधित ग्रह का रत्न धारण करें।
संबंधित पंचतारा ग्रह का बीज मंत्र जाप करें। जिस भी पंचतारा ग्रह के संयोग से सुनफा योग बन रहा है, लेकिन यदि वह पंचतारा ग्रह निर्बल हो और सुनफा योग का लाभ नहीं दे पा रहा हो, ऐसी स्थिति में उस पंचतारा ग्रह के बीज मंत्र का जाप करें और बीज मंत्र का जाप संस्कारित किए हुए माला से ही करें। अब यहां पर गौर करिएगा कि चंद्रमा के साथ भी यह लिखा हुआ है कि यदि योग कारक हो तो मोती धारण करें। यहाँ पर पंचतारा ग्रहों के साथ भी यही बात लिखी हुई है कि योग कारक की स्थिति में हो तो संबंधित ग्रह का रत्न धारण करें। तो रत्न धारण करने के लिए आपको किसी योग्य ज्योतिष आचार्य से सलाह लेना पड़ेगा। यदि आपके ऊपर रत्न सूट कर रहा है तभी धारण कीजिए, वरना रत्न आपके लिए हानिकारक भी हो सकता है। लेकिन बीज मंत्र का जाप, पूजा, आराधना यह कभी भी हानिकारक नहीं होता है, सदैव लाभदायक ही होता है। इसलिए रत्न धारण करने के अलावा ये कोई भी उपाय आप अपना सकते हैं। रत्न धारण करने से पहले आप किसी योग्य ज्योतिषाचार्य से सलाह ले लें, उसके बाद ही रत्न धारण किया करें। विशिष्ट लाभ, यदि आपकी कुंडली में सुनफा योग बनता है तो सुनफा योग से संबंधित कोई लाभ मिले अथवा ना मिले कोई चिंता नहीं है, लेकिन आपकी कुंडली में एक विशिष्ट लाभ प्राप्त होता है। वह कौन सा लाभ होता है? केम द्रुम दोष भंग हो जाता है। कुंडली के जिस भी भाव में चंद्रदेव बैठे हैं उस भाव के अगले और पिछले भाव में कोई भी ग्रह नहीं बैठे हैं, अर्थात अगला पिछला भाव रिक्त है। ऐसी स्थिति में केम द्रुम दोष बन जाता है, जो कि अत्यंत हानिकारक दोष है। यदि चंद्रमा से एक भाव आगे कोई भी पंचतारा ग्रह बैठ गए तो सुनफा योग बन जाता है। किसी कारणवश सुनफा योग का लाभ प्राप्त नहीं हो पा रहा है, माना कि सुनफा योग बनाने वाले पंचतारा ग्रह अंशात्मक रूप से ही कमजोर हो जाएं, किसी भी कारण से कमजोर हो जाएं, सुनफा योग का लाभ देने की स्थिति में ना हो, लेकिन फिर भी केम द्रुम दोष से तो आपको बचा ही लेते हैं, केम द्रुम दोष भंग हो जाता है। यह सबसे बड़ी उपलब्धि होती है। इस तरह से इस वीडियो के माध्यम से आपके सामने सुनफा योग के बारे में विस्तार पूर्वक जानकारी प्रस्तुत की गई। मैं आशा करता हूं कि यह जानकारी आपको पसंद आई होगी। यदि यह जानकारी आपको पसंद आई हो तो मुझे कमेंट बॉक्स में लिख करके अवश्य बताइएगा। साथ ही साथ इस वीडियो को अधिक से अधिक लोगों तक शेयर कीजिए, जिससे कि सुनफा योग के बारे में सभी लोगों को जानकारी प्राप्त हो सके। अंत में अपने चैनल के पुराने दर्शकों को बहुत बहुत धन्यवाद ज्ञापित करते हुए नए दर्शकों से अनुरोध करना चाहता हूं कि यदि आप हमारा चैनल पहली बार देख रहे हैं, हमारे चैनल का वीडियो पहली बार देख रहे हैं, तो हमारा चैनल सब्सक्राइब करके घंटी का बटन ऑन कर लीजिए, जिससे कि जब भी हमारे चैनल पर कोई भी ज्ञानवर्धक जानकारी उपलब्ध कराई जाए तो सबसे पहले सूचना आपको ही प्राप्त हो और आप उस सूचना से अवगत हो सकें। अब मुझे आगे दीजिए, मिलते हैं अगले वीडियो पर durdhara yog की संपूर्ण जानकारी के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, बम बम भोलेनाथ की जय, जय गुरुदेव।